बीजेपी के लिए चुनाव से पहले ये महीना बेहद खास हो सकता है, क्योंकि इसी महीने में दो बड़े कार्यक्रमों का आयोजन किया जाना है। इस आयोजन में अटल और दीनदयाल को याद किया जाएगा, जिसमें कवि सम्मेलन का आयोजन तो वहीं दीनदयाल उपाध्याय जयंती पर भी जरूरतमंद लोगों की सेवा का काम किया जाएगा।
छत्तीसगढ़ में बीजेपी इस महीने दो बड़े कार्यक्रमों का आयोजन करने वाली है। दिल्ली में आयोजित राष्ट्रीय कार्य समिति की बैठक से लौटने के बाद मुख्यमंत्री रमन सिंह ने इसका ऐलान किया। काव्यांजलि और कार्यांजलि के नाम से इन दो कार्यक्रमों का आयोजन होगा। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की मासिक पुण्यतिथि पर 16 सितंबर को राज्य के सभी विधानसभा क्षेत्रों में बीजेपी द्वारा काव्यांजलि यानी कवि सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन 17 सितंबर से पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती यानी 25 सितंबर तक राज्य बीजेपी प्रदेश भर में कार्यांजलि या सेवा शपथ कार्यक्रम का आयोजन करेगी। भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष सुनील सोनी ने बताया कि इस पूरे सप्ताह में पार्टी गरीब और जरूरतमंद लोगों के लिए सेवा कार्य करेगी। इसके तहत बस्ती इलाकों में स्वास्थ्य शिविर के साथ ही अन्य सेवाएं भी मुहैया कराई जाएंगी।
अटल जी का जीवन में अच्छे कवि के रूप में रहे हैं। उनके स्वर्गवास के एक महीना जब होगा तो छत्तीसगढ़ के अंदर में काव्यांजलि कविताओं के माध्यम से जो है अटल जी को याद करेंगे।
जाहिर है कि तीन बार छत्तीसगढ़ की सत्ता में रही बीजेपी चौथी बार भी प्रदेश में भाजपा का पताका लहराने का दावा कर रही है। इसलिए चुनाव के पहले ये महीना बेहद खास माना जा रहा है। कुछ दिनों बाद ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह छत्तीसगढ़ का दौरा भी करेंगे, जिससे पदाधिकारियों में एक नया संचार भी होगा, जो छत्तीसगढ़ में पैंसठ प्लस की रणनीति को सफल बनाने कारगर भी साबित होगी। देश टीवी के लिए कैमरामैन एस गणेश के साथ स्वरूप भट्टाचार्य की रिपोर्ट।